तो आपको पता चल गया होगा कि दो दिन पहले कोरिया की कैपिटल सियोल के इतेवन एरिया में हुए दर्दनाख हासे में एक कोरियन आर्टिस्ट की जान चली गई है और जब से ये निउस वाइरल हुई है तब से हर तरफ इसी बारे में बात हो रही है और आप में से हमारे काफी दोस्त इस निउस के बारे में जानना चाते हैं तो हम आपको इस निउस की फुल इंफॉर्मिशन डिटेल में बताएं उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया तो कर लीजिए साथी नोटिफिकिशन बेल भी ओन कर लिजे जिससे कोरिया की कोई भी निउस आपसे मिस ना हो दूस्तों यू तो इतेवान एरिया में हुए हाथसे से रेलेटेड ना जाने कितनी दिल धहला देने वाली निउस लगातर वाइरल हो रही है लेकिन इसी बीच कल शाम को कोरियन मीडिया की तरफ से एक निउ कि गई जिसमें कहा गया कि प्रोडीस 101 सीजन 2 के कंटेस्टैंट लीजी हान की इसी हासे मैं जान चली गई है जी हां दोस्तों यह कोई वाइरल निउस नहीं है यह 100% कंपम न्यूज है जिसे ली जी हान के एजेंसी ने कंपम किया है और इस न्यूज के बाद से कोरियन एंटर्टिन्मेंट इंडरस्टी में एक मायू से छा गई है 24 एर्स के ली जी हान 29 ऑक्टूबर की नाइट को अपने कुछ दोस्तों के साथ हैलोईंग पार्टी अटेंड करने गए थे लेकिन अचानक भगदर के बीच उन्हें सांस लेने की दिक्कत होने लगी और कार्डेक अरेस्ट से ओन दे स्पॉर्ट्स उनकी जान चली गई हमारे जिन दोस्तों को नहीं पता उन्हें बता दें कि ली जी हान Korean Music Reality Show Produce 101 Season 2 के कंटेस्टेंट रह चुके हैं जहां उन्हें काफी पसंद किया जिसके बाद उन्होंने कुछ के ड्रामाज में भी काम किया और अभी भी वो अपने कई प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे थे जि में कुछ के ड्रामाज और कुछ मॉडलिंग प्रोजेक्ट शामिल हैं लेकिन कर ली जी हान के कुछ दोस्तों ने अपने इंस्ट्रेग्राम एकाउंट पर इस शौकिंग न्यूज को शियर करते हुए कहा कि हमें ये बताते हुए दुख हो रहा है कि हमने अपने दोस्त ली ली जी हान के दोस्तों ने बताया कि 31st October यानि आज उनका funeral रखा गया है जिसमें family और friends को शामिल किया गया है इसके साथी company ने कहा कि ली जी हान की family के लिए ये बहुत बड़ा loss है जिसे हम चाकर भी नहीं भर सकते लेकिन हम God से pray करेंगे कि उन्हें इस हाथसे से बाहर निक सेने की हिम्मत दे and may his soul rest in peace तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही हम मिलेंगे आपसे next वीडियो में till then take care and सारंगे ओप